पहले एक सच्चाई को जान लें कि कोई भी बिजनेस करना है, आज पैसा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है। पैसे की जरूरत होती है, कैपिटल के बगैर बिजनेस नहीं होता है, लेकिन अगर आपके पास कैपिटल नहीं है तो भी नो प्रॉब्लम बिजनेस हो सकता है। और इसके लिए आपको जो हमारे पुराने सोच के साथ नहीं चलना होगा। अब पैसे ऐसे ही आ जाते हैं। इसके लिए मैं बहुत सारे एग्जाम, एग्जाम्पल के साथ जो है इसके सारी चीजों को मैं दर्शाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहला जो है, कुछ भी बिजनेस करने जा रहे हैं, कुछ भी बिजनेस, पैसे की जरूरत नहीं होता है। तो इसके लिए थोड़ा सा हमें पीछे की तरफ चलना होगा। 1980 का दशक और 2019 का दशक, तो ये दोनों में अंतर है बहुत ज्यादा। मेरे वक्त में जब 1970, 80, 90, 2000 तक ऐसा होता था, कुछ भी आपको बिजनेस करना है तो या तो आपके घर में पैसा होना चाहिए या आपके पास उतना साधन तो होना चाहिए सारा कुछ मिला के कि आप बैंक में जमीन जायदाद को आप प्लेस करके आप लोन ले सकें, फिर अपनी बिजनेस कर सकें। ये जो मैं पोर्ट्रेट कर रहा हूं, इन जो बातों को मैं बता रहा हूं, ये 1980 से समझ लीजिए कि 2000 तक चली, लेकिन पिछले 10-15 साल में स्थितियां बदल गई है। मैं जानता हूं कि बहुत सारे शहरों कस्बों में अभी भी वही सोच है, क्योंकि हमारी सोच को बदलने के लिए तो 30 से 40 साल लगते हैं, हम जल्दी नहीं बदल जाते हैं। लेकिन जैसे लोगों ने बदला है चीजों को, जैसे कामयाबी उन चीजों पर मिला है, जैसे उन्होंने रास्ते को दिखाया है, उसको भी जानना जरूरी है। तो एक शब्द में मैं बोल सकता हूं और बड़े डंके के चोट पर बोल सकता हूं कि कुछ भी बिजनेस कीजिए, पैसे की जरूरत, कैपिटल की जरूरत नहीं होता है, कैपिटल खुद ब खुद आ जाता है। फिर से मैं दोहराता हूं, कुछ भी बिजनेस कीजिए, कैपिटल की जरूरत उस तरह से नहीं होता है कि अगर आपके जेब में नहीं है, बैंक से आपको लोन नहीं मिलता है तो आप हताशाग्रस्त हो जाते हैं, जीवन की सारी सोच आपकी खत्म हो जाती। ऐसा कुछ नहीं है। अभी पैसा खुद ब खुद चलकर आपके पास आता है। तो देखिए, इसके लिए मैं बहुत सारे थ्योरीज को नहीं बताने की कोशिश करूंगा, बल्कि हकीकत में जो हुआ है और जो भारतवर्ष में हुआ है, कोई विदेशों में वगैरह में नहीं, जिसकी चीज मैं जो बता रहा हूं वो हर जगह अवेलेबल है, आपका टोटल डिजिटल मीडिया के आ, में है। इसलिए आपको ये भी सोचने की जरूरत नहीं है कि ये केवल आप मेरे से ही जान रहे हैं, बल्कि ये हकीकत बहुत लोगों को, लाखों लोगों को पता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं उस पर।
Welcome to DD Academy. First click the subscribe button. And also click the bell button. After you will get every video update notification.
आज का नाम एक, आज का सेशन, सॉरी, आज का सेशन एक नाम से शुरू करते हैं, saneen जवाली। जी हाँ, saneen जवाली जो इंजीनियर थे आईबीएम में, उन्होंने एक इतिहास रच दिया। पैसे की जरूरत नहीं हुई बिजनेस की। थोड़ा हम इसके मैटर को समझ लेते हैं और इसकी जो बहुत सारे डिटेल्स जो है मैंने पहले डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, जिसे आप भी पढ़ पाएं, और कितना चीजें आसान होता है अगर आप सही दिशा में कुछ कोशिश करते हैं उसे समझने के लिए दिया हुआ है। तो चलिए saneen जवाली पे बात करते हैं। saneen जवाली का देखिए कि यहाँ पे एक मोटरसाइकिल आप देख रहे हैं। बेसिकली ये इसकी पहचान था। नौकरी तो वो आईबीएम में एज ए इंजीनियर कर रहा था, काफी हाई रैंक में था, इंजीनियरिंग पास करके बंदा गया था। लेकिन उस वो जो ये जैकेट पहना हुआ है उसको लगता था कि जो जैकेट है, जो इस तरह के मोटरसाइकिल लेके ट्रेवल करने के लिए निकल जाते हैं, सैकड़ों किलोमीटर की डिस्टेंस को ट्रेवल करते हैं, और इस तरह के सैलानी जो हैं, ट्रेवलर्स जो हैं, जो अपने मोटरसाइकिल से घुमा करते हैं, ये पूरे विश्व में एक बहुत बड़ी तादाद है, हर देश में है। तो उसको जो जैकेट था, सलीन, saneen को लगा कि वो जैकेट सफिशिएंट नहीं है, एक ट्रेवलर्स का जैकेट कुछ और होना चाहिए। तो उसने खुद एक जैकेट बनाया। वो जैकेट की के अंदर में 21 खूबी थी, 21, 21 खूबी को उसने दिखाया। सबसे बड़ी बात है कि देखो यहाँ पे एक बड़ी चेन है, मतलब इसके जैकेट के अंदर आपका एक लैपटॉप भी आ जाता है। तरह तरह के इसमें ईयरफोन लूप्स है, पेन होल्डर है, मिनी टॉर्च रखने का, बॉटल को रखने का, पानी के बोतल को, मोबाइल को अलग से रखने का, सनग्लास को अलग से रखने का, माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स हैं, फिर है हेडफोन को अलग से रखने का, यूएसबी को अलग से रखने का, मनी पर्स को अलग से रखने का, फिर है कि आपका लैपटॉप वगैरह को या टैबलेट को अलग से रखने का। ये सारा का सारा जो है पॉकेट्स सारा चीज बना के इसने एक केवल अपने लिए एक, इसको नशैली हुआ के दर्जी से ही सिलवाया होगा, उसने अपना एक जैकेट बनाया। और जैकेट को बनाने के बाद भाई उसे लगा कि यार ये तो इतनी इतना अच्छा बना हुआ है, इससे एक बिजनेस शुरू करते हैं, चलो ना। तो देखो यहीं से कारीगरी उसकी शुरू होती है। केवल 8 दिन, जी हां केवल 8 दिन वो उस जैकेट को लेके आपका एडवर्टाइजमेंट में नहीं आता है। आज भाई सोशल मीडिया है, किस दुनिया में हो आप लोग, कोई भी चीज आप बनाते हो अगर जरूरत की चीज है वो ऑटोमेटिक फैल जाता है। उसके लिए कुछ केवल नियम को पालन करता है, एक पैसे एडवर्टाइजमेंट पे नहीं लगते हैं यार, पूरे दुनिया में चीजें फैल जाती है। और उसने उसे फैलाया। 8 दिन के अंदर में उसे 1000 जैकेट बनाने का ऑर्डर मिल गया। 1000 जैकेट जो 3300 या 400 रुपए करके था, 33 से 34 लाख का ऑर्डर, साथ में 18 लाख रुपए का एडवांस। आ गए ना पैसे, आ गए ना।
और इसने एक पूरे वर्ल्ड में एकदम बिना पैसे का, और चूँकि ये हिंदुस्तान में वो क्या, अभी हिंदुस्तान में ऐसे जो एग्जाम्पल कम है, विश्व में एग्जाम्पल बहुत ज्यादा हैं, हर कोई निकल रहा है, हर कोई अपना किस्मत बना रहा है, तो इसे भी समझना होगा। तो उसने पहला जो है, पहला जो है उसने 32 लाख के धंधा कर लिए, शुद्ध जो लाभ है उसमें 13 से 14 लाख रुपया हो गया। और उस, इसको जो हम बोलते हैं crowd funding, या अगर मैं सीधे सीधे एकदम आ, सीधे शब्दों में बोलूं तो एडवांस में चंदा, एडवांस में चंदा, ये crowd funding का, इसके लिए हम आगे और भी चलेंगे। तो इसने लख, इसका नाम रखा वर्सेटाइल जैकेट। तो ये saneen जवाली की कहानी है और उसने पहली बार के बाद जो है वो एक ही बार नहीं किया, उसने इसको फिर एक दोबारा उसने किया और उससे saneen जो है उसकी जो एक्सपेक्टेशन है वो खुद लिखता है, वो जितना का एक्सपेक्टेशन किया था उससे 378% उसकी आमदनी में इजाफा हुआ, उसके बिजनेस में इजाफा हुआ जो उसने सोचा था। पहला ही ऑर्डर था 1000 जैकेट का पूरे विश्व से, और अभी वो दुबई में एक बहुत ही प्रतिष्ठित एक बिजनेसमैन और एक हाउस खोला हुआ है, नौकरी उसने छोड़ दिया है। तो मैं इसमें क्या बताने की कोशिश किया कि देखो ये जो बंदा एक जरूरत, फिर एक शब्द में आता हूं, एक जरूरत को पहचाना, उस जरूरत को कैसे सॉल्व किया जाता है उसे वो सामने बनाया, बनाने के बाद उसने इसे दुनिया के सामने रखा, दुनिया ने आगे चलकर उसे पैसा दिया, वो उसको लेके फिर उसे बना के उसे लोगों को दिया, लोगों को देने के बाद वो एक, उसके बाद तो शुरू ही हो गया उसका बिजनेस। लेकिन उसने दो बार ऐसे crowd funding किया। इस crowd funding के बारे में हमें जानना है, ये काफी जरूरी भी है हमें ये बात है। तो crowd funding को हम जानते हुए हम समझेंगे आगे के वक्त में कि इसे कैसे लगाया जाता है। लेकिन मैं जिस चीज को आपको बोलना चाह रहा था वो ये था, ये पहला मैंने एग्जाम्पल दिया। देखो ये जो वीडियो का एक सीरी, मतलब सीरीज की तरह मैं लेना चाह रहा हूं, और इसमें मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि इसमें कम से कम 20 ऐसे घटनाओं को मैं बोलने वाला हूं आपके आगे के सीरीजों में। इसके लिए आप जो मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या बेल बटन को नहीं दबाए हैं तो प्लीज करेंगे, क्योंकि आ, हो सकता है कि आप नए मेरे व्यूअर्स हैं और एज ए प्रोफेसर मैं दूसरे एसएससी एंड अदर्स को पढ़ाता था, ये तो मैंने को लगा कि बहुत सारे लड़के दुखी रहते हैं कि आ, किसी भी कारण से वो जब अपनी मंजिल को पूरा नहीं कर पाते हैं तो उनके पास दूसरा रास्ता क्या है। तो एक प्रोफेसर की तरह सारे चीज को तरीके से आपके समक्ष रखना और साथ साथ में सारे डिटेल्स को रखना कि सो that कि आप इन चीजों को देख पाए, समझ पाए और अपने सोच के साथ आप आगे बढ़ पाए, क्योंकि आप नए जनरेशन हो यार, खुले दिमाग के इंसान हो आप लोग। आप लोगों के जो हमारे वक्त में, जो हम आज मैं more than 63 years old हूं मैं, तो मैं बोल सकता था कि मेरे वक्त में ये सारे अपॉर्चुनिटीज नहीं थे जो आपके पास आए हैं। आपको अगर मुझे तो हमें तो एक शहर से दूसरे शहर अगर जाना है तो चल के जाना होता था, और आप तो आज इस जगह पे बैठे हो कि पूरे विश्व को आप पांच मिनट के अंदर में घूम के आ सकते हो, लोगों से बात करके आ सकते हो। ये जो महाशक्ति है, इस महाशक्ति को बिजनेस में कैसे तब्दील किया जाता है, तो इसके लिए अभी एक एग्जाम्पल और लूंगा मैं, जो 21 से 23 साल का लड़का भी एक आपके ही इंडिया में है, तो उसने कैसे चेंजेस कर दिया सारे चीजों को। तो हम ये समझेंगे, एक एक स्टोरी को समझेंगे, और साथ ही साथ जब ये स्टोरी हमें समझना होगा तब फिर और भी कुछ समझना होगा। ये सारी चीज को करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, क्या-क्या करना पड़ता है। अब आइए रितेश अग्रवाल के ऊपर बात करें। 21 साल के उम्र में 360 करोड़ की कंपनी खड़ा कर देता है, खुद का पैसा कुछ भी नहीं होता है, एंजल फाइनेंस से चौरानवे लाख रुपया मिलता है। सुनने में तो काफी चीजें अच्छे लगते हैं, लेकिन ये होता कैसे है, इन सारे चीजों पे चलिए एक नजर डाल लेते हैं। देखिए, आज से 10 साल पहले अगर आप सोचेंगे, 10 साल, 10 साल क्या, ये तो बहुत दिनों से ही चल रहा है कि कभी कभी आप बड़े स्टेशन पे उतरते हैं तो कुछ लोग आपको देखते होंगे कि इंतजार कर रहे हैं, वो सामने से चल के आते हैं, पूछते हैं कि कोई होटल चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एक जरूरत था। जब भी लोग नए शहर में जाते हैं, कहाँ ठहरेंगे, किस होटल में ठहरेंगे, ये आज की जरूरत नहीं, ये तो बहुत सालों से ये जरूरत है। जिस जरूरत को समझने के कारण कुछ होटल लोग दलाल, सॉरी फॉर my word, क्योंकि हम लोग उसके टाउट करते हैं या नॉर्मल लैंग्वेज में दलाल करते हैं, कुछ लोग को स्टेशन पे खड़े कर देते हैं, बस अड्डे पे खड़े कर देते हैं, जो उन होटल का प्रतिनिधित्व करता है और उसे बताता है कि यहाँ पे ये होटल है, इस इतने पैसे में रूम मिल जाएंगे आपको, और इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड पार्टी को ले जाके वो रूम दिखाता है।
अब रितेश अग्रवाल तो पहुँचा हुआ था कोटा में भाई, उसके परिवार वाले ने उसे भेजा हुआ था इंजीनियरिंग करने के लिए। किसी कारण से उसे लगता है कि engineering is not his cup of tea. उसे वो बिजनेस परिवार से था, उसे लगा कि बिजनेस करना चाहिए, लेकिन उसके परिवार का शायद बिजनेस का समर्थन नहीं था, जो भी है, तो वो कुछ करना चाहता था। तो चूंकि उसका भी थोड़ा घूमने फिरने का शौक था, तो वो शहरों में जाया करता था, तो उसे भी नए शहर में उसे भी वही प्रॉब्लम आता था और उस चीज को वो महसूस करता था। किसी नए शहर में कोई अगर जाता है कोई बंदा, तो फिर उसे वही प्रॉब्लम होता है कि किस होटल, उसे पता नहीं है कि कौन सा होटल है कि उसके बजट में आना चाहिए, उसके साथ जो फैसिलिटीज चाहिए वो चाहिए। इन सारे बातों का आ, कोई आपको हिसाब तो किसी के पास नहीं होता है। तो उसे लगा कि यहाँ पर कुछ किया जा सकता है। कहानी आज से छह साल पहले की है। तो उस वक्त में हमारा इंटरनेट तो काफी अच्छा आ, मतलब ऑनलाइन काफी अच्छा बढ़ चुका था। अब रितेश को यह पता था, रितेश कोई होटल नहीं खोलने जा रहा था। रितेश क्या कर रहा था कि रितेश के दिमाग में एक ही था कि इस तरह के जो लोग आते हैं, नए शहर में आते हैं, जिन्हें होटल के रूम की जरूरत है और शहर में बहुत सारे होटल बैठे हुए हैं, वो अपने जगह में हैं, उन्हें पता नहीं है कि उनके पास कौन कस्टमर आने वाले हैं। इन दोनों के बीच में एक होटल खोल के बैठा हुआ है, दूसरा होटल ढूंढ रहा है। इनके बीच में एक जो है मिडिल मैन की तरह एक आ, सुविधा का, एक कम्युनिकेशन का जरिया को बना डालना, जिससे बिजनेस हो सकता है। और उसे यह भी पता था कि ये छोटे स्तर पर कुछ, जैसे मैंने बोला, दलाल लोगों को भेज के कुछ होटल लोग होटल इस तरह की चीजों को कर रहे हैं। तो मतलब हर होटल वाला अब उसका कमरा भर जाए, इसके लिए वो उस तरह की सर्विस को वो भी चाह रहा है कि क्यों जानता है कि केवल उसके काफी अच्छे सर्विस देने से ही लोग कस्टमर नहीं पहुंचेंगे, चाहे उसके नए कस्टमर को उसके होटल में लाने के लिए कुछ एक जरिया चाहिए। लेकिन रितेश, जैसे हम बोलते हैं ना किसी चीज को छोटे में शुरू करो, रितेश को यह बात पता था कि छोटे से शुरू करने से इसका कोई लाभ नहीं होगा। इसके अंदर जुड़ा हुआ है काफी सारा, काफी ज्यादा एडवर्टीजमेंट, जो एडवर्टीजमेंट को देखकर, जो सपोज आप दिल्ली जा रहे हैं, आप नए हैं, आपने एडवर्टीजमेंट को देखा है, आप ऑनलाइन से वाकिफ हैं, आप ऑनलाइन में बुकिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले रितेश को यह बात था कि जो लोग इस तरह की ट्रेवल करते हैं उसके एक बड़े समुदाय को बताना है कि उसके सोच के बारे में। तो मतलब उसे दो चीज करना था। पहला, होटल जो एक तरह से राजी ही बैठे हुए थे कि कोई आन, उन्हें ये कोई व्यवस्था दे और जिसके अगेंस्ट में कट मनी समझ लो 20 परसेंट तीस परसेंट जो पहला रूम रेंट का होगा वो जो ये सुविधा देगा उसे मिल जाएगा, कस्टमर को अपने जेब से नहीं देना होगा। This is the first thing. और दूसरा, कस्टमर को पता हो कि कस्टमर वहां तक पहुंच जाए। ये जो ब्रिज बनाने की जो है, एक पुल बनाने की जो मैटर था, उसके अंदर में काफी ज्यादा पैसे और एडवर्टाइजमेंट की जरूरत थी। तो देखो वहां पे आज से छह साल पांच छह साल पहले एंजल फाइनेंस के बारे में बातें हो रही थी। तो ये छोटा सा बच्चा जो है कोटा में जब भी इस तरह के एंजल फाइनेंस के सेमिनार लग रहे थे, अभी भी लगते हैं, बड़े शहरों में होते हैं, वो दिल्ली में जाता था, बॉम्बे में जाता था और इन सेमिनार में वो भाग लेता था। तो वहां से उसे पता चला कि एंजल फाइनेंस करके इस तरह के नए सोच में पैसा लगाने के लिए कुछ कंडीशन के साथ कुछ लोग हैं, तो उन्हें कैसे प्रपोजल बना के दिया जाता है, कैसे सारे चीजों को दिखाया जाता है, ये पहले रितेश को जानना जरूरी था। तो रितेश ने उसको जाना, जानने के बाद उसने प्रपोजल को रखा। पहला उसे प्रपोजल जो है उसका ये हुआ, कुछ पैसे उसके 30-32 लाख रुपए मिल गए। और दूसरा उसने एक कंपटीशन को जीता जिससे टोटल स्टार्ट करने में उसके पास चौरानवे लाख रुपए आ गए। फिर से वहीं से मैं शुरू करता हूं, पैसे कहां से आए? किसी बैंक ने दिया रितेश अग्रवाल को? नहीं, एंजल फाइनेंस दिया, जिसको आप बोलते हैं P to P, P to P to P finance आप बोल सकते हैं, पीयर टू पीयर फाइनेंस। तो ऐसी चीजें जो मैं आज का जो मेरा मुद्दा था कि पैसे ऐसे ही मिल जाते हैं, पैसे अवेलेबल है। आज ओयो जो है रूम एक ब्रांड बन चुका है हमारे देश का, और बनाने वाला एक बच्चा है, अभी तो बच्चा नहीं है, अब तो यंग हो चुका है। एक बच्चा था जो आपका इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए क्लास ट्वेल्व करके वो गया हुआ था कोटा में, वहां से वो अपने सोच को ढाल लेता है, एक दिशा दे देता है। और ऐसा नहीं, इसके लिए देखिए मैंने जो बोला है कि एक सप्ताह पहले ही मैंने एक वीडियो दिया था जिसका डिस्क्रिप्शन मैं इसके लिंक पे दे रहा हूं। वो था कि असफल छात्र उनके सफलता की कहानी, जिसमें मैंने रितेश अग्रवाल ने क्या-क्या किया था उसका सारा एक डिटेल का मैंने 15 से 20 मिनट का एक वीडियो है उसे मैंने दिया। तो मेरा कहने का यहां पे तात्पर्य है, हमने दो, दो जन को देखा, एक केवल एक जैकेट के सहारे वो करोड़ों की बिजनेस कर लेता है, एक रितेश अग्रवाल वो एक इंडस्ट्री खड़ा कर देता है, एक नया आयाम खड़ा कर देता है। ये क्या बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थे? नहीं, वक्त के चीज को वक्त पे करने का वो इनके पास एक ताकत था जो उन्होंने किया।
तो फिर मैं आपको जो शुरुआत में किया हुआ था कि पैसे अभी ऐसे ही आते हैं, चाहे वो crowd funding हो, चाहे वो angel funding हो, इसके बारे में हम विस्तृत से जानेंगे। लेकिन सबसे पहली जरूरत है कि वो जमाना आप भूल जाइए कि जिस जमाने में आप कुछ, आपने कुछ नया सोचा है, नया सोचा है तो भूल ही जाइए कोई बैंक आपको पैसा देगा, क्योंकि बैंक का बैठा हुआ मैनेजर है उस तरीके से सोचने के लिए वो तैयार ही नहीं है। उसे तो एज ए बैंक की तरह वो जो आपको पैसे दे रहा है उस पैसे का उसे सिक्योरिटी चाहिए, तभी वो लोन देगा, और वो आपके हाथ पैर को बांध के रखता है। यहां सिचुएशन अलग है। यहां तो बोला angel funding का मतलब है नए सोच के लिए वो पैसा देगा। तो आपका जो प्रपोजल कितना सक्सेसफुल है वही मेरिट के ऊपर ये डिसीजंस होता है, ना कि आपके जमीन जायदाद क्या है, आपके जेब में कितने पैसे हैं, ये जो है देखने का नजरिया होता ही नहीं है। इसके लिए दोनों चीज अलग है। जिसके लिए अगर आपका एक सही सोच है, एक सही जरूरत है, जिसको मैंने बोला भी है, हर वक्त बोल रहा हूं, बिजनेस का मतलब है कि दूसरा जो कर रहा है वही चीज आप कर रहे हैं, वो नहीं है। अगर आप एक दुनिया कायम करना चाहते हैं तो पहले आपको एक जरूरत को ढूंढना होगा जो जरूरत दूसरे नहीं कर पा रहे हैं। एक जैकेट ही देखो ना यार, कौन सा जैकेट आपने देखा है कि जिसके अंदर में लैपटॉप घुस जाता है? लेकिन जब कोई saneen जब करता है तो उसे पता है कि ये जरूरत है, कुछ लोगों को है, जिसके लिए एक जैकेट, उसकी एक जैकेट केवल जो है उसके पूरे का पूरा जो है उसके प्रोफेशन को चेंज कर देता है। वो बैठा हुआ बेकार बंदा नहीं था, आईबीएम जैसे सर्वश्रेष्ठ ऑर्गेनाइजेशन में एक इंजीनियर था। उसी तरह रितेश का देख लो, रितेश को भी एक जरूरत उसको समझ में आया, जो जरूरत पहला नहीं जन्मा था, सालों साल से। आप भी आज के शहर में सोचिए, आप अगर बॉम्बे के रहने वाले हैं और किसी नए शहर में जब पहली बार जाएं, आपके सामने वो समस्या है और उस समस्या का निदान ही, निदान ही तो ओयो है, जिसके रितेश अग्रवाल ने खड़ा किया। तो कहने का मतलब है पी टू पी लोन्स आज के दिन में, पियर्स टू पियर्स लोन, इसके बारे में हमें बहुत कुछ जानना होगा। और मैं चाहूंगा कि बड़े शब्दों को, जो टर्मिनोलॉजी को यूज नहीं करते हुए एक नॉर्मल वे में चीजों को मैं समझा सकूं कि आपको पूरा समझ में आ जाए कि इसके लिए करना क्या है। इसके लिए आपको मेरे साथ बना रहना, बने रहना पड़ेगा। साथ ही साथ एक चीज है कि देखो, जीवन में अपनी उपस्थिति को दर्ज कराना ही इंसान का काम होता है, चाहे आप काफी अच्छी नौकरी करके कर रहे हैं या काफी अच्छे बिजनेस को करके कर रहे हैं, क्योंकि कोई चीज खराब नहीं होता है। सबसे बड़ी बात है इस जीवन का एक मूल्य होना चाहिए। रितेश अग्रवाल के पास कभी भी या उसके परिवार के फादर मादर को किसी को दुख नहीं होगा कि रितेश ने इंजीनियरिंग क्यों नहीं किया, आज के डेट में नहीं है। लेकिन रितेश के लिए उस दिन के लिए वो काफी संघर्षमय दिन रहा होगा, लेकिन उसका भी वो संघर्ष तो खैर छह महीने के ऊपर था ही नहीं। बात फिर वहां एक आ जाती है, आठ दिन में सक्सेस हो जाता है, छह महीने में चीजें बदल जाता है, लेकिन सबके लिए नहीं बदलता है। वो जरूरत जो उस जरूरत को ढूंढ के ले आता है, उस जरूरत पे फोकस करता है, उस जरूरत के लिए जो चीजें हैं उन्हें एक जगह इकट्ठे करता है, तो उसका तो सक्सेस होना लाजमी है और वो होता है। तो चलिए इस तरह के सीरीज को लेके मैं आपके साथ चलता हुआ रहूंगा और आपसे कमेंट्स मेरे को चाहिए कि आपकी सोच क्या है, सो that कि आपके नजरिए के ऊपर भी मैं अपने विचार को रख सकूं। तो आपने समय दिया, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं कि काफी जल्द आप लोगों से मैं मिलूंगा।